ईडी की टीम ने आज झारखंड के रांची में छापेमारी की है। ईडी की यह रेड नौ लोगों के खिलाफ चार ठिकानों पर की जा रही है। आपको बता दें, जिस सद्दाम को ईडी ने रांची जमीन घोटाले मामले में पिछले मंगलवार को अरेस्ट किया था, उसी के इनपुट के आधार पर यह छापेमारी हो रही है। सद्दाम जेल में बंद पूर्व सीएम हेमंत सोरेन के कथित सहयोगी रहे हैं और वहीं वह दस्तावेजों में जालसाजी करने और सेना की जमीन तथा अन्य जमीनों की खरीद फरोख्त में कथित संलिप्तता के आरोप में पहले से ही न्यायिक हिरासत में बंद हैं। ऐसे में ईडी ने उन्हें सौदा भूमि घोटाला मामले में फिर से गिरफ्तार किया था और चार दिनों की रिमांड पर लिया था। अब ईडी को सुराग मिला है कि सौदेबाजी स्थित आठ दशमलव छियासी एकड़ प्लॉट में सद्दाम के पूर्व सीएम के लिए अहम भूमिका निभाई थी। ईडी झामुमो के जिला अध्यक्ष अंतु तिर्की से जुड़े परिसरों में सहित चार स्थानों पर भी तलाशी ले रही है। वहीं सद्दाम ने जुड़े परिसरों की भी तलाशी ली गई है। वहीं जून 2022 में रांची के बरियातू पुलिस थाने में एक एफआईआर दर्ज हुई। ये एफआईआर रांची नगर निगम के टैक्स कलेक्टर दिलीप शर्मा की ओर से दर्ज कराई गई थी। इसमें प्रदीप बागची नाम के एक शख्स को आरोपी बनाया गया। आरोप था कि प्रदीप बागची ने फर्जी कागजातों के जरिए भारतीय सेना की एक संपत्ति को हड़प लिया है और ईडी ने जब इसकी जांच की तो पता चला कि चार दशमलव पाँच एकड़ की ये जमीन बीएम लक्ष्मण राव की थी, जिन्होंने आज़ादी के बाद इसे सेना को सौंप दिया था। वहीं अप्रैल 2023 में ईडी के प्रदीप बागची समेत सात आरोपियों को मामले में गिरफ्तार किया है। जिन सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनमें से दो अफसर अली और भानु प्रताप सरकारी कर्मचारी थे। अफसर अली सरकारी अस्पताल में ग्रेड थ्री का कर्मचारी है और वहीं जबकि Bhanu Pratap revenue sub inspector था। अब बाकी सभी लैंड माफिया से जुड़े थे और फर्जी दस्तावेजों के जरिए जमीन की बिक्री में भी शामिल थे। ऐसे में पिछले साल ही चार मई को ईडी ने आईएएस अफसर छवि रंजन को भी गिरफ्तार कर लिया। छवि रंजन रांची में दो साल तक डिप्टी कमिश्नर थे और उन पर आरोप है कि इस पद पर रहते हुए उन्होंने कथित तौर पर जमीन की अवैध खरीद और बिक्री में मदद की थी। अब ऐसे में इन सब पर ईडी सिकंजा कसते हुए नजर आ रही है। देखना होगा कि JMM के लीडर्स और वहां पर जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं, अब उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है।